आज सुबह सुबह उठकर जैसे ही मैं बाहर निकली और अपने छत पे आई तो बाहर का नज़ारा सामने कुछ ऐसा दिखाई दे रहा था। पहाड़ों में आज चारों तरफ बर्फबारी हो रखी है और बर्फ़ पड़ने की वजह से पहाड़ सफ़ेद बर्फ़ की चादर से ढके हुए हैं और काफ़ी सुंदर से नज़र आ रहे हैं। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, पलाग। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम है ज्योति नेगी और स्वागत है आप सभी का देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत से बर्फ से ढकी ऊंची ऊंची हरी भरी चोटियों से। दीवा की पहाड़ियों पे काफ़ी ज़्यादा बर्फबारी हो रखी है और नीचे देखिए लोग के गेहूं और जौ की खेती का बिल्कुल नुकसान हो गया बर्फ़ पड़ने की वजह से। कल रात तेज हवाएं और बर्फबारी हो रही थी, इस वजह से देखिए ये सारे जौ ना टूट गए हैं। अभी जो किसी काम के भी नहीं, खाली घास देने के ही काम आएंगे। और आज देखिए पूरा पाला भी पड़ रखा है इस बर्फ़ के ऊपर। अभी मैं अपने छत पे आ रखी हूँ और बर्फ़ की कुछ ऐसी परत बनी हुई है यहाँ पे पाला पड़ने से। ये देखिए बहुत टाइट हो रखा है ये वाला बर्फ़ तो, और बहुत इतना फिसलन भरा हो रखा है हमारा छत भी, क्या ही बोले। बाकी चारों तरफ देखिए बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद नज़र आ रहा है। और ऊपर हमारे गांव के जंगलों में भी देखिए काफ़ी ज़्यादा बर्फबारी हो रखी है और इतना ठंडा हो रहा है ना आज मौसम, खतरनाक वाला। जिस दिन का हम लोगों को बहुत टाइम से इंतज़ार था वो भी आज आ गया है। फाइनली पहाड़ों में दोबारा बर्फबारी हो गई है और बर्फ़ पड़ने की वजह से सामने दीवा की पहाड़ियाँ काफ़ी सुंदर नज़र आ रही हैं। आज तो वैसे पहाड़ों में चारों तरफ बर्फ़बारी ही बर्फ़बारी हो रखी है। सामने सुंदर गाँव के साइड से भी बर्फ़ काफ़ी ज़्यादा पड़ रखी है और ऊपर की जो ऊंची पहाड़ी है बिंदेश्वर की, यहाँ से थोड़ी देर बाद सनराइज़ भी होने वाला है। इस साल घर के नीचे की तरफ ज़्यादा बर्फ़ नहीं पड़ी और जो पड़ भी रखी है उसने गेहूं की खेती का नुकसान ऐसे कर दिया। देखिए बर्फ़बारी देखने में ही अच्छी होती है, गांव के लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है जब बर्फ़ पड़ती है। साथ में जो ये गेहूं की फसल होती है ना, ये बिल्कुल बर्बाद सी हो जाती है। इस साल वैसे भी गेहूं बेकार हो रखे थे और बर्फ़ पड़ने की वजह से तो ये और भी ज़्यादा बेकार हो गए। इस बर्फ़ के ऊपर इतना ज़्यादा पाला पड़ रखा है क्योंकि रात को शायद मौसम आज खुल गया था। काफ़ी दिनों बाद आज नीला नीला खूबसूरत सा अंबर भी सुंदर सा दिखाई दे रहा है और ये पाला मौसम खुलने की ही करामात है। ये देखिए इतना फिसलन। और मैं अपनी छत पे आ रखी हूँ वीडियो बनाने के लिए, आप सभी को बर्फ़ का व्यू दिखाने के लिए। और यहाँ देखिए थोड़ा सा भी पैर स्लिप हो गया ना इस पर तो सीधा टूट ही जाएगा। हमारे किचन गार्डन सगोड़े में जितनी भी सब्जियाँ हो रखी थी बड़ी बड़ी सारी टूट गए हैं बर्फ़ पड़ने की वजह से। देखिए काफ़ी नुकसान हो जाता है बर्फ़ गिरते ही। और देखिए सनराइज़ भी हो गया है। मार्च के महीने की बर्फ़ थोड़ी देर धूप लगने के बाद ही पिघल जाती है। ये बर्फ़ ज़्यादा देर तक नहीं टिकती है।
अभी आ गए हैं हम अपनी गौशाला में माँ के साथ मुर्गियों को दाना देने के लिए। और देखिए भाभी ने इतनी ठंड में भैंस को यहाँ बाहर बांध के रखा है। चलो बांध दिया माँ, बाहर। चलो मम्मी कह रही मैंने निकाला, बाकी हमारे खरा लल्लू तो अंदर ही बंधे हुए हैं। अच्छा हमारी छोटी सी कालू भी, कालू पर चाय। ठंड हो रही है इसलिए इनको बाहर नहीं बांधा, मम्मी ने पता नहीं भैंस को क्यों निकाला। हमारी छोटी कालू भी अंदर ही बंधी। अयांश ने घर से मुर्गियों के लिए ये रोटी भी ला रखी है। अयांश आज क्या हो रखा है?
आज ये ये बर्फ रखा है।
हाँ अच्छा, कैसे लग रहा है आपको?
अच्छा या
<laughs> अरे स्नोफॉल आ रखी है।
हाँ हाँ।
आप पहली बार देख रहे हो? हैं?
अरे वहाँ पे पड़ा है, वहाँ पे पड़ा है, ऊपर।
अच्छा, तो अयांश ने पहली बार बर्फबारी देखी। सुबह उठते हुए इतना ज़्यादा खुश हो गया था आज। और अब देते हैं मुर्गियों को दाना। तो माँ ने उनके लिए भात बना के भी ला रखा था, वो भी दे दिया है। और अब जो मैंने रोटी ला रखी है इसको भी दे देंगे। मार्च के महीने में जो बर्फ़ पड़ती है पहाड़ों में, ये बर्फ़ ज़्यादा देर तक नहीं टिकती है, जल्दी ही पिघल जाती है। सामने पहाड़ों से जैसे जैसे धूप की किरणें तेज लगती जा रही है, वैसे ही ना तो गांव के साइड बर्फ़ गिरी हुई है, वो भाप बनकर ऐसे उड़ती जा रही है। देखिए दिन के अभी साढ़े ग्यारह बजे का टाइम हो रहा है और कल मैं सुबह गांव में गई हुई थी और कल काफ़ी ज़्यादा ठंड भी थी और बारिश भी हो रही थी। इस वजह से ना मेरी तबीयत आज बहुत ज़्यादा बिगड़ गई है। वीडियो बनाने में भी काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं। मुझे ना काफ़ी तेज़ बुखार और जुकाम हो रहा है, साथ में दोनों आंखों से इतने आंसू निकल रहे हैं और नाक मेरी इतनी तेज़ बह रही है ना, भयंकर भाई। तो आज बाकी मेरा छोटा वाला भाई गया है मार्केट दवाई लेने के लिए और अभी पापा जी ने मुझे ये भाप लेने की एक कैप्सूल दे रखी है, तो मैंने इस पतीले में तेज़ गर्म पानी कर रखा है भाप लेने के लिए। और सोमू को यहाँ मम्मी ने धूप में निकाल रखा है। आज बहुत दिनों बाद धूप लग रखी है और सोमू मस्त से धूप में सो रहा है, है ना सोमू? अगा ले सोमू, अब भाप लेगा सोमू हमारे साथ। तो अब भाप ले लेते हैं पहले। पतीले में मैंने दस से पंद्रह मिनट तक भाप ली है और भाप लेने के बाद देखिए मेरा मुंह कितना लाल हो गया है, काफ़ी पसीना भी निकल गया है। बाकी फिर से मैंने ना अपने शॉल को ऐसे बांध लिया है ताकि ठंड ना लगे और अच्छा भी फील हो रहा है। अभी थोड़ी सी नाक खुल गई है मेरी। है चमू, क्या कर रही हो आप लोग? चमू क्या कर रहा भाई सोमपदन सोमपदन सोमपदन? आज सोमू आज भी नहीं रही भाई। दिन के टाइम पे फिर से तेज हवाएं चलना शुरू हो गई है और आसमान में देखिए फिर से काले घने बादल छाने लग गए हैं। और अभी भाई मार्केट से आ गया है मेरी दवाई लेके, अब ना दवाई खा लेंगे। ये सारी बुखार जुकाम की दवाई। दिन के टाइम पे अभी देखिए नीला नीला अंबर सामने से हल्का हल्का दिखाई देने लग गया है। मौसम वैसे तो खराब ही चल रहा है, लेकिन कहीं कहीं पे बादल छटने लग गए हैं। बाकी नीचे देखिए गांव के लोग ना जैसी थोड़ा बहुत धूप लग रही है आजकल, वैसी वैसी काम करने के लिए खेतों की तरफ आ जाते हैं। नीचे ये भूल देखिए इस पेड़ पे बांस काट रही है। अभी शाम के तीन बजकर तेईस मिनट हो गए हैं और अंशिका देखिए आज मस्त होकर यहाँ बाहर आंगन में दीवार पर बैठ के धूप में अपना स्कूल का काम करिए। क्या लिख रही है अंशिका?
औ क बोल।
क्या अंशिका ये? अंशिका की राइटिंग बड़ी बेकार है भाई है?
अरे ये घिमुरता ये घिमुरता
और माँ ने देखिए सबने दिन के जूठे बर्तन भी धुल दिए हैं और माँ भी अब धूप सेकने के लिए यहाँ बैठ गई है। पहाड़ों में मौसम का कोई भरोसा नहीं होता। सुबह काफ़ी तेज़ बर्फ़बारी बारिश हो रही थी और अभी देखिए शाम के टाइम पे अच्छी सी मस्त वाली धूप खिली हुई है। बाकी अभी मैं अपने घर के पीछे के साइड आ रखी हूँ। पापा जी ने यहाँ देखिए इन क्यारियों में आजकल मिर्ची के बीज भी बो दिए हैं और यहाँ ऊपर से मैंने ये देखिए पिरुल वाला गोबर डाल रखा है। सामने इन क्यारियों में काफ़ी बड़े बड़े मटर के पौधे हो गए हैं। इन बेलों पे ना सपोर्ट नहीं लगाया गया है, तो ये देखिए कैसे लटक रखे हैं। आज सुबह ही मैंने अयांश के कपड़े धुल रखे थे और आज धूप लगी हुई है हल्की हल्की, तो कपड़े भी अब सूख गए होंगे। बच्चों के कपड़े एक दिन ना धो ना तो इतने ज़्यादा हो जाते हैं धुलने के लिए। आजकल वैसे भी मौसम ख़राब चल रहा है तो कपड़े भी नहीं सूख रहे भाई तीन चार दिन तक। हमारे पहाड़ों में इतना गजब का मौसम हो रखा है ना आजकल। शहरों में लोग ऐसे नज़ारे देखने के लिए पहाड़ों की तरफ दौड़ते हैं इतना पैसा खर्च करके, और हम बड़े सौभाग्यशाली और खुशनसीब है जो कि हमें ऐसा रंग रंगीला मौसम हर टाइम पहाड़ों में रोज़ाना देखने को मिलता रहता है। बाकी बारिश और बर्फबारी वाला ये सुहाना और रंग बिरंगा मौसम दिखने में तो अच्छा लगता है, लेकिन पहाड़ के लोगों के लिए कई सारी दिक्कतें भी लेके आता है अपने साथ साथ में। बर्फबारी और ज़्यादा बारिश होने की वजह से पहाड़ों में ठंड ज़्यादा बढ़ जाती है। इस ठंड के मौसम में लोग बीमार भी ज़्यादा ही पड़ते हैं। बाकी गाय भैंसों के लिए जंगल से चारा तक भी नहीं ला पाते। बर्फ़ इतनी ज़्यादा पड़ती है कि पेड़ इतने फिसलन भरे हो जाते हैं, साथ साथ में रास्ते भी, तो लोग इस वजह से भी कहीं आते जाते भी नहीं हैं इस बर्फीले मौसम में।
शाम के करेक्ट अभी पाँच बजकर छप्पन मिनट हो गए हैं और सामने ये दो चिड़िया उड़ रही है, इनका घोंसला ना हमारे घर की छत पे बना रखा है। तो ये गौरैया चिड़िया का घोंसला है और इनके घोंसले को बड़ा शुभ माना जाता है घर पे बनाना। कहते हैं लक्ष्मी जी आती है जिन घरों पे ये ऐसा घोंसला बनाया रहता है उन घरों में। बाकी सामने की तरफ से अब देखिए मौसम काफ़ी ख़राब होने लग गया है, ऐसा लग रहा है कि रात को फिर से बारिश आ सकती है। मम्मी भी हो चुकी है शाम के खाना बनाने की तैयारी और आज देखिए माँ किस चीज़ का साग बना, आज बना रही है माँ मूली की खिचड़ी। तो इस बड़े से बर्तन में भैंस के लिए पिंडा भी उबाल दिया है और आज तो बनेगी मूली की खिचड़ी और रोटियाँ। आजकल सर्दियों के मौसम में हम पहाड़ी लोग अपने खेतों में ही उगाए हुए साग सब्जी को खाना पसंद करते हैं। आजकल किचन गार्डन में देखिए राई, पालक, मूली, मटर, काफ़ी सारी हरी सब्जियां हो रखी है, तो मार्केट से लाने की तो वैसे ज़रूरत भी नहीं पड़ती। और दिन के टाइम पे पालक की ढेपली, राई का हरा साग, कंडाली की ढेपली, यही सब खाते हैं। तो चलिए दोस्तों, माँ की भी अभी खाना बनाने की तैयारी हो रही है और धीरे धीरे करके बाहर पहाड़ों में भी अंधेरा होने लग गया है। इसी के साथ आज के वीडियो को यहीं पे समाप्त कर देते हैं। I hope कि आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आया। थोड़ा सा भी पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट्स करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye. Thank you so much for watching. जय देवभूमि उत्तराखंड।